आपको भी flipkartbigbilliondays या Amazon Festive sale में एक phone लेना है, लेकिन कौन सा phone आपके लिए बेस्ट है, कौन सा लेना चाहिए, टेंशन क्या है भाई, Techfinite को Subscribe किया है ना। आपको हर बजट में बेस्ट चॉइस बताने वाला हूँ और मैं बेसिक फीचर्स के बारे में बात नहीं करूँगा, जैसे एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage, ये तो बेसिक है, चाहिए ही चाहिए। तो लिस्ट में पहला phone है हमारे पास I Q Z seven. इसका करंट प्राइस अभी ट्वेंटी थाउजेंड है, लेकिन सेल में ये आपको सेवनटीन थाउजेंड या सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास देखने मिल जाएगा। इसमें आपको अल्ट्रा ब्राइट एमोलेड डिस्प्ले देखने मिल जाता है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का अल्ट्रा स्टेबल कैमरा मिलता है जो ओ I S के साथ मिलता है। भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टेबिलिटी आपको देखने मिल जाएगा। वीडियो रिकॉर्डिंग, फोटोशूट सब भी बहुत ज़्यादा अच्छे से आप इसमें कर सकते हो। मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी है जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दे देगा, गेमर्स के लिए अच्छा है और डे टू डे लाइफ में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टेबल प्रोसेसर है, कैपेबल प्रोसेसर है। नाइट फोटोग्राफी भी आप इसमें कर सकते हो क्योंकि आईक्यू का इसमें आपको कैमरा भी अच्छा खासा देखने मिलता है। इसका जो मेन हाईलाइटिंग पॉइंट है, इसमें आपको 44 वाट का फ्लैश चार्ज देखने मिलता है, फिफ्टी परसेंट चार्ज हो जाता है इन 25 मिनट। लिस्ट में नेक्स्ट phone है मोटो एज फोर्टी नियो। अब मुझे पता है बहुत लोग ये बोलने वाले हैं कि अभी तक ये रिलीज नहीं हुआ, लेकिन सेल के आसपास ये रिलीज होने वाला है और ये अभी प्राइस है इसका ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और सेल में आपको शायद ट्वेंटी वन या ट्वेंटी थाउजेंड में देखने मिल जाए, लेकिन क्योंकि इसमें आपको एट जी बी नहीं भाई twelve G B two fifty six G B का वेरिएंट मिलने वाला है और इसमें आपको वीगन लेदर मिलने वाला है, पैंटोन करेक्टेड कलर्स मिलने वाला है, नाइट फोटोग्राफी सिक्सटीन एक्स फास्टर मिलने वाला है, I P sixty eight rating, पानी वानी में लेके जाओ भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोटो बहुत ही जल्दी अपने फोन्स में अपग्रेड ला रहा है। Fifty percent charge in fifteen minutes, भाई बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्जिंग भी है इसमें। डॉल्बी एटमॉस और फिफ्टी मेगापिक्सल का ओ एस कैमरा, ये तो इसके बेसिक फीचर्स हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल वर्क करते हैं। और बेस्ट लो लाइट फोटोज़, भाई इस बजट में इस रेंज में इसके कैमरा के मुकाबले में शायद से कोई और phone ना हो, जो इसमें बेस्ट लो लाइट फोटोज़ भी आपको देखने मिल जाएंगे। आप अच्छे खासे नाइट फोटोग्राफी कर सकते हो इसमें। ओके ओके मुझे पता है आप कौन से वाले phone के नाम सुनना चाहते हो, लेकिन उससे पहले हम बजट के हिसाब से चल रहे हैं, तो उससे पहले हम बात कर लेते हैं वन प्लस इलेवन आर की, जो कि अभी फोर्टी थाउजेंड में आपको देखने मिल रहा है, लेकिन ये सेल्स में आपको थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा चॉइस होने वाला है क्योंकि इसमें आपको hyper touch engine for gaming मिलने वाला है। मतलब गेम्स में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का सुपर फ्लूइड डिस्प्ले है, क्योंकि भाई वन प्लस के जो डिस्प्ले होते हैं वो नेक्स्ट लेवल रहता है। Snapdragon eight plus gen one, again ये top of the line processor है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा और कैपेबल प्रोसेसर है। गेमिंग में आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। सिक्सटीन जी बी का रैम है, हंड्रेड वाट सुपर वुक चार्जिंग है। अब सुपर वुक इसीलिए है क्योंकि ये ओप्पो के साथ कोलैब कर चुका है, तो इसमें आपको फास्ट चार्जिंग भी देखने मिल जाएगा। आप दस मिनट चार्ज करो, होल डे आपका phone काम करेगा। और इसके कैमरा स्पेक्स भी काफ़ी अच्छे हैं, मतलब ठीक ठाक कैमरा चल जाते हैं भाई, मैंने खुद भी यूज़ किया है। और आपको अगर रिव्यू चाहिए तो ऊपर आई बटन पे आप क्लिक कर सकते हो। तो इसमें जो आपको कैमरा मिलता है, आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और रॉ एच डी आर फोटोग्राफी भी आप इसमें कर सकते हो। फिर नेक्स्ट phone की बात करते हैं, तो नेक्स्ट phone भाई सबका चाहिए था pixel seven ए। ये अभी फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास देखने मिल रहा है, लेकिन सेल्स में आपको thirty nine thirty eight thousand में देखने मिल जाएगा। और इस बजट में ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसके जो मेन हाईलाइटिंग फीचर्स हैं ये है इसके कैमरा। इसमें आप नाइट फोटोग्राफी कर सकते हो विद डिफरेंट इफेक्ट, कोई भी इफेक्ट्स डाल सकते हो।
चलो कुछ एडिटिंग के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको मैजिक इरेजर भी देखने मिलता है, जो कि भाई अगर कोई भी ऑब्जेक्ट को आपको इरेज करना है आपके फोटो से, कोई भी ऑब्जेक्ट को आपको रिमूव करना है तो आप इजीली कर सकते हो। लॉन्ग एक्सपोजर देखने मिलता है भाई, मूविंग ऑब्जेक्ट्स के फोटो भी आप ले सकते हो विथ रियल टोन। चलो सिक्योरिटी के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको मिलता है सिक्योरिटी के लिए टाइटन एम टू चिप और बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिक्योर्ड रहता है आपका सारा डेटा इसमें। और एक बात कर लेते हैं इसमें प्रोसेसर कौन सा है। इसमें प्रोसेसर आपको देखने मिलता है जी टू चिप, जो कि गूगल का खुद का है। और बैटरी लाइफ भी इसमें आपको अच्छी खासी देखने मिलती है। बैटरी लाइफ दो दिन की आपको मिल जाएगी और अगर आप हैवी यूज़ करते हो तो चलो एक दिन। और इसमें आपको जो अच्छा चीज़ देखने मिलता है, इसमें आपको आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग भी देखने मिल जाती है, तो आप अच्छा खासा फोटोग्राफी कर सकते हो इसमें। चाहो तो थोड़ा बहुत अंडर वाटर भी फोटोग्राफी कर सकते हो। सो अब टाइम आ गया आप सबको जिस फ़ोन के बारे में जानना था, जिस फ़ोन का आप सबको वेट था, वो फ़ोन के बारे में कहने के लिए। iphone 13 ये मोस्ट अवेटेड फ़ोन है सेल्स के लिए, क्योंकि भाई लोग टूट पड़ते हैं इस फ़ोन को लेने के लिए। इसमें आपको I P sixty eight rating देखने मिल जाती है, सेरेमिक शील्ड देखने मिल जाती है, जो कि अब तक की बहुत ही ज़्यादा टफ है। मतलब यार टूटने का तो बहुत ही कम चांसेस रहता है। और इसमें कैमरा के बारे में क्या ही बताऊँ, ट्वेल्व मेगापिक्सल के डुअल कैमरा आपको बैक में देखने मिल जाता है। सिनेमैटिक मोड, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग, अच्छे खासे पोर्ट्रेट फोटोज़ आपको सब देखने मिल जाएगा इसमें। और भाई वीडियोग्राफर्स के लिए तो ये one of the best phone है इस बजट में। और इसमें आपको ए फिफ्टीन बायोनिक चिप भी देखने मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है। तो इसमें आपको बैटरी लाइफ भी अच्छी खासी मिल जाती है, इवन iphone 12 से काफ़ी ज़्यादा बेटर है। नाइट फोटोग्राफी तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंप्रूव्ड है। तो इसका जो प्राइस है अभी वो तो फिफ्टी टू थाउजेंड है, लेकिन सेल्स में आपको बैंक offers लगा के फोर्टी थाउजेंड आसपास देखने मिल जाएगा। नेक्स्ट phone है हमारे पास सैमसंग एस ट्वेंटी टू प्लस। अभी आप ये सोच रहे हो कि मैं सैमसंग एस ट्वेंटी टू क्यों नहीं बताया, क्योंकि इसमें जो बैटरी लाइफ आपको देखने मिलता है वो सैमसंग एस ट्वेंटी टू प्लस के मुकाबले बहुत ज़्यादा कम है। उसमें आपको three thousand seven hundred M H की बैटरी देखने मिलती है और इसमें आपको four thousand five hundred M H की बैटरी देखने मिलती है। तो भाई बैटरी में बहुत ज़्यादा ह्यूज अपग्रेड है। सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस में आपको अमेजिंग डिजाइन देखने मिल जाता है एल्यूमिनियम आर्मर के साथ, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस है, ट्रिपल कैमरा सेटअप है भाई, जो कि बहुत ही अच्छी फोटोज़ निकालता है। ट्वेल्व मेगा पिक्सल, फिफ्टी मेगा पिक्सल और टेन मेगा पिक्सल के कैमरा है इसके बैक में, और इसके फ्रंट में आपको टेन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने मिल जाएगा। स्क्रीन है इसका 6.6 इंच का बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिस्प्ले है, क्योंकि सैमसंग अपने डिस्प्ले के लिए ही माना जाता है। इसमें आपको F H D plus infinity display भी देखने मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छे स्पेक्स है आपको एस ट्वेंटी टू प्लस में देखने मिल जाएंगे। और सेल्स में भाई ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन बन सकता है आपके लिए। तो जो आखिरी फ़ोन हमारे लिस्ट में है वो one of the best value for money है अभी के टाइम में, क्योंकि अभी भी इसका प्राइस है एटी थाउजेंड। मैं बात कर रहा हूँ सैमसंग एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा के बारे में, और ये एक टाइम पे one of the best selling phone था। और इसके फीचर्स क्या ही कहने इसके, iphone को टक्कर देने वाले या फिर iphone को इवन बीट करने वाले फीचर्स हैं इसमें। इसमें आपको देखने मिल जाता है Corning Gorilla Glass Victus, armour aluminium protection भी देखने मिल जाता है, फ्रेम्स आपके पूरे एल्यूमिनियम के हैं, प्रॉपर क्वाड कैमरा मिल जाता है भाई, twelve megapixel, one hundred eight megapixel, ten megapixel और टेन मेगापिक्सल का। मतलब वो जो चांद वाली फोटोज आप इसी से ले सकते हो। सेल्फी कैमरा में फोर्टी मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर भी देखने मिल जाता है। स्क्रीन में आपको इसमें 6.8 इंच की ह्यूज डिस्प्ले मिल जाती है quad H D plus infinity O display के साथ।
और इसमें आपको बैटरी भी अच्छी खासी 5000 थाउज़ेंड की बैटरी, मतलब यार पूरा दिन आप अच्छे से हैवी यूज़ भी कर सकते हो। जो इसमें एड ऑन है, इसमें आपको एस पेन भी देखने मिलता है, जो कि आप नोट मेकिंग के लिए यूज़ कर सकते हो और आप डिफरेंट कैमरा फीचर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो ये था हमारे लिस्ट में best value for money phones जो आप सेल्स में खरीद सकते हो। अब आप कमेंट करो कि आप कौन सा वाला phone लेने वाले हो और मैंने कौन सा phone मिस किया, अगर आपको उसके बारे में जानना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और आप चाहते हो कि ऐसे वीडियोस आपको आगे भी मिले, then do like share and subscribe to our channel Techfinite. Let's check.